आप लोगों ने संविधान का भाग पाँच पढ़ा होगा और इसमें अनुच्छेद तिरसठ आप लोगों ने देखा होगा। इसमें कहा गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा और आप सभी जानते हैं कि हर पाँच साल में हमारे देश में राष्ट्रपति का और उपराष्ट्रपति का चुनाव भी होता है। तो अभी आप देख रहे हो कि राष्ट्रपति का चुनाव भी हो रहा है, उपराष्ट्रपति का चुनाव भी हो रहा है। और हमारे देश के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब। और अभी तक कौन, अभी कौन थे वर्तमान में? वेंकैया नायडू। कौन? वेंकैया नायडू। तो आज हम लोग उपराष्ट्रपति पद के बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे। अगर आप लोगों की दिलचस्पी है इस टॉपिक के बारे में जानने की तो आपके पास पर्याप्त जानकारी होगी। और बता दूं, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो आपकी परीक्षाओं में इस तरह के टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और संविधान का अनुच्छेद अगर चौंसठ आप लोग पढ़े ना, तो ये कहता है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति भी होता है। और अनुच्छेद पैंसठ कहता है कि राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान या उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा और उसके जो भी कृत्य हैं उनका निर्वहन करेगा। मान लीजिए कि हमारे देश में अगर राष्ट्रपति पद खाली है किसी भी कारण से, तब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा। और अनुच्छेद अगर आप लोग छियासठ पढ़ेंगे तो उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की बात की गई है कि चुनाव किस तरह से होगा। अनुच्छेद अनुच्छेद सड़सठ कहता है कि उपराष्ट्रपति की पदावधि कैसी होगी। अनुच्छेद अड़सठ कहता है कि उपराष्ट्रपति पद की रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन व्यक्ति का पदावधि की बात करता है। और अनुच्छेद उनहत्तर ये आपका उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान की बात करता है। अनुच्छेद सत्तर अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन किस तरह से कर सकता है। अनुच्छेद इकहत्तर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित कोई अगर संसद विषय है तो उसकी बात करता है। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और आप देख रहे हैं कि हमारे आप अपनी स्क्रीन के सामने हमारे प्यारे या अपने प्यारे भारत को देख ही रहे हैं। तो उपराष्ट्रपति भारत का दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक कार्यालय है और वह पांच वर्ष के कार्यकाल के लिए कार्यकाल के लिए कार्य करता है, लेकिन वह कार्यकाल की समाप्ति के बावजूद तब तक पद पर बना रह सकता है जब तक कि उत्तराधिकारी द्वारा पद ग्रहण नहीं कर लिया जाता है। यानी कि कहने का मतलब है कि नया राष्ट्रपति जब तक नहीं आ जाता है। उपराष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देकर पद से त्याग दे सकता है, जो इस्तीफा स्वीकृत होने के दिन से प्रभावी हो जाता है। ये आप देखिए कि SSC Bank Railway का एक आप देखिए कि पॉपुलर क्वेश्चन है।
पूछ लेता है कि उपराष्ट्रपति साहब अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? राष्ट्रपति साहब को। उपराष्ट्रपति को राज्य परिषद यानी कि राज्यसभा के एक प्रस्ताव द्वारा पद से हटाया जा सकता है और जो उस समय उपस्थित सदस्यों के बहुमत से पारित होना चाहिए। साथ ही लोकसभा द्वारा सहमति आवश्यक होती है और इस प्रयोजन के लिए कम से कम चौदह दिन का नोटिस दिए जाने के बाद ही इस आशय का कोई प्रस्ताव पेश किया जा सकता है। उपराष्ट्रपति को चौदह दिन का नोटिस देना होगा पहले। और याद रखिए, इसका हटाने का प्रस्ताव आप लोग केवल राज्यसभा में ही लाया जाएगा और उस प्रस्ताव उस तो उस समय उपस्थित सदस्यों के बहुमत से पारित भी होना चाहिए। फिर आप देखिए कि उस पर लोकसभा की भी सहमति होनी चाहिए। राज्यसभा के बारे में भी जान लीजिए। आप सभी जानते हैं कि राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं ना, इनका चुनाव कैसे होता है? इनका चुनाव होता है विधायकों के द्वारा, जो एमएलए होते हैं ना उनके द्वारा। और एमएलए का चुनाव कैसे होता है विधायकों का? डायरेक्ट जनता के द्वारा। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो आपका भी वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। और अभी वर्तमान में आप देखें तो राज्यसभा में 245 सीटें हैं, इसमें 233 सीटों पर चुनाव होता है और 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति साहब के द्वारा। और 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में राज्यसभा की स्थापना हुई थी। वहीं अगर हम लोग लोकसभा की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि लोकसभा सदस्यों का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी भी, आप देखिए, आप लोग चुनाव करने भी जाते होंगे, 2019 में किया होगा, उसके पहले 2014 में आप लोगों ने किया होगा, अब 2000 आप देखिए कि 24 में करेंगे, या उपचुनाव होता है तो उस समय भी आप लोग करते रहते हैं। उपचुनाव कहने का मतलब होता है किसी कारण से आप देखिए कि वहां की सीट खाली हुई हो तो दोबारा चुनाव होता है ना। लोकसभा में आप देखेंगे अभी टोटल 543 सीटें हैं। कितनी? 543 सीटें हैं। उपराष्ट्रपति राज्यों की परिषद यानी कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, उसके पास कोई अन्य लाभ का पद नहीं होता है। लेकिन आप लोगों को यहाँ यह भी याद रखना होगा, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है लेकिन राज्यसभा सदस्य नहीं होता है। लोकसभा अध्यक्ष आपने देखा होगा लोकसभा का सदस्य रहता है, लेकिन राज्यसभा में ऐसा नहीं है। योग्यता की बात करें तो भारत का अगर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति आपको बनना है तो भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 साल की उम्र आपकी पूरी हो जानी चाहिए, राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए योग्य होना चाहिए, चुना जाना जरूरी नहीं है, योग्यता चाहिए बस। केंद्र सरकार या किसी राज्य सरकार या किसी स्थानीय प्राधिकरण या किसी अन्य सार्वजनिक प्राधिकरण के अधीन लाभ का कोई पद धारण नहीं करना चाहिए। किसे? अगर आपको उम्मीदवार बनना है तो। इसमें अगर आप आपके मन में सवाल आता है कि चुनाव कैसे होता है, इसका कौन भाग लेता है, तो निर्वाचक मंडल, भारत के संविधान के अनुच्छेद छियासठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है। और निर्वाचक मंडल में आप देखेंगे राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं। कौन निर्वाचित सदस्य होते हैं?
और राज्यसभा के मनोनीत सदस्य भी होते हैं, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं। तो ये आप लोगों को याद रखना होगा कि राज्यसभा के निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य लेते, भाग लेते हैं और लोकसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं उपराष्ट्रपति के चुनाव में। वहीं अगर हम लोग राष्ट्रपति की बात करें तो आप देखेंगे उसमें विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, लोकसभा और राज्यसभा के भी निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, मनोनीत सदस्य उसमें भाग नहीं लेते हैं। लेकिन उपराष्ट्रपति में अलग है, ठीक है, मनोनीत सदस्य भी भाग लेते हैं और उपराष्ट्रपति में आपके विधानसभा के सदस्य शामिल नहीं हैं चुनाव में, ठीक है। अगर हम लोग इसके चुनाव की प्रक्रिया देखें तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद अड़सठ के अनुसार कार्यालय की समाप्ति के कारण हुई रिक्ति को भरने के लिए चुनाव निर्वर्तमान उपराष्ट्रपति का कार्यकाल समाप्त होने से पहले पूरे पूरा किया जाना आवश्यक है। और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव अधिनियम उन्नीस सौ बावन, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव नियम उन्नीस सौ चौहत्तर के साथ संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत उपराष्ट्रपति के कार्यालय कार्यालय के लिए के चुनाव के संचालन का अधि अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण भारत निर्वाचन आयोग में निहित है, यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करता है। और वैसे भी आपको मालूम होगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये आप देखते हैं कि विधानसभा हो, विधान परिषद हो, राज्यसभा हो, लोकसभा हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, इन सभी के चुनाव की देखरेख करता है, ठीक है। और आप देखिए 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी चुनाव आयोग की, और अनुच्छेद 324 आप लोग पढ़ेंगे तो चुनाव आयोग से संबंधित है। आपके राज्यों में जो स्थानीय चुनाव होते हैं ना, वो हर राज्य में आप देखते हैं कि वहाँ स्थानीय एक क्या रहता है, हर राज्य में चुनाव आयोग देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश में जाएंगे तो उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग आपने सुना होगा। चुनाव के लिए अधिसूचना निर्वर्तमान उपराष्ट्रपति के कार्यालय की कार्यकाल की समाप्ति के 60 दिन पूर्व या उसके बाद जारी की जाएगी। और चूंकि निर्वाचक मंडल के सभी सदस्य संसदों के संसद के दोनों सदनों के सदस्य होते हैं, यानी कि राज्यसभा लोकसभा, और इसलिए प्रत्येक संसद सदस्य के मत का मूल्य समान होता है, एक होता है। और आप देखेंगे चुनाव आयोग केंद्र सरकार के परामर्श से लोकसभा और राज्यसभा के महासचिव को बारी बारी से निर्वाचन अधिकारी रिटर्निंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त करता है। और महासचिव लोकसभा को भारत के उपराष्ट्रपति के कार्यालय के वर्तमान चुनाव के लिए निर्वाचन अधिकारी के रूप में नियुक्त किया जाएगा। और आयोग आयोग ने निर्वाचन आयोग ने निर्वाचन अधिकारी की सहायता के लिए संसद भवन में सहायक लोकसभा में सहायक निर्वाचन अधिकारी नियुक्त करने का भी निर्णय लिया है। और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव नियम 1974 के नियम 8 के अनुसार चुनाव के लिए मतदान संसद भवन में होगा। कहाँ? संसद भवन में होगा। तो ये कहानी है उपराष्ट्रपति के चुनाव की। तो इसके बारे में आप लोगों को एक सामान्य जानकारी मुझे लगता है होनी चाहिए। और अगर आप देखिए कि आपको विधान विधायक बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम कोई समय सीमा नहीं रखी गई है। अगर राज्यसभा का सदस्य आपको बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए, इसमें वो भी कोई अधिकतम समय सीमा नहीं रखी गई एज की। और लोकसभा में का अगर सदस्य बनना है, चुनाव लड़ना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, लेकिन अधिकतम कोई एज इसमें नहीं रखी गई उम्र। तो ये भी आप लोग, और राष्ट्रपति बनना है तो आपकी उम्र 35 साल, उपराष्ट्रपति बनना है तो 35 साल रखी गई है।
चलिए पढ़ते रहिए, जानते रहिए।